नमस्कार साथियों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि वर्ष 2023 और 24 हमारे बच्चों के फिफ्थ और एट्थ के बोर्ड एग्जामिनेशन होने हैं, जिस पे जो हमारे बच्चे हैं उनके एडमिट कार्ड जारी होंगे, जिसमें हमें उन बच्चों का नाम देखना है कि वो हमारे स्कूल में हैं या नहीं है। इसके लिए सबसे पहले हमें प्राइवेट स्कूल में हमारी जो स्कूल की आईडी है उससे हमें लॉगिन करना होगा। तो स्कूल आईडी, पासवर्ड और इसके बाद में हम इसमें कैप्चा करते हैं और इसके बाद में लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के बाद हमारा जो स्कूल है उसका हमको डिटेल आ जाएगा, जिसमें कि आपको नाम दिख रहा है हेलो किड्स पब्लिक स्कूल, जो कि आपके स्कूल का नाम होगा। और वर्ष 2023 पाँचवीं और आठवीं के छात्रों के नाम हमारे स्कूल में दर्ज हैं या नहीं है, उसको देखने के लिए सबसे पहले हम स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन जो पहला ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करने के बाद हमारा स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन 2023 और 24 ओपन होगा। कक्षा पाँचवीं और आठवीं इसको देखेंगे तो कक्षा पाँचवीं के छात्रों को देखने के लिए हम यहाँ पर फिफ्थ में क्लिक करेंगे, जिससे हमारा शो करेंगे तो ये हमारे बच्चों के सभी नाम और उनके बारे में जो जानकारी हमने स्कूल में लिखी हुई है वो आ जाएगी। यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे बच्चों के नाम यहाँ पर शो हो रहे हैं, जिसमें कि उनका समग्र आईडी, क्लास, स्टूडेंट का नाम, फादर का नाम, मदर का नाम, Date of birth और उनका जेंडर, कैटेगरी, ये सभी शो हो रहे हैं। इसके बाद में एक्शन और रिमूव, ये हमारे पास में दो ऑप्शन है। अगर हमारे स्कूल में कोई बच्चा नहीं होता है तो उसको हम रिमूव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रिमूव कर सकते हैं। और अगर जैसे कि हमारा यहाँ पर देखें यशवंत, इनके फादर का नाम नहीं आ रहा है, मदर का नाम नहीं आ रहा है, इनकी Date of birth में कोई गड़बड़ है, जेंडर में या कैटेगरी में, तो यहाँ पर हम एक्शन पर क्लिक करेंगे। एक्शन पर क्लिक करने के बाद हमारे पास में एक विंडो ओपन होगी, जिसमें कि स्टूडेंट वेरिफिकेशन और रजिस्ट्रेशन आएगा। अब सबसे पहले स्कूल का यूडाइस, बच्चे का समग्र आईडी ये यहाँ पे लिखा होगा और इसके बाद स्कूल का नाम। अब स्टूडेंट का नाम क्या है, अगर सपोज हमारी कोई गलती हो जाती है तो यहाँ से हम स्टूडेंट का नाम स्पेलिंग सुधार सकते हैं। यहाँ से हम उसकी Date of birth जो कि उसकी जन्म तारीख होती है उसमें सुधार कर सकते हैं।
इसके बाद कक्षा कक्षा देखेंगे तो पांचवी में है, हाँ जी है। इसके बाद प्रवेश पंजीयन प्रवेश पंजीयन इसका मतलब जो हमारे स्कूल के दाखिला खारिज में इसका नंबर होगा उसको यहाँ पर रखना है, हमको लिखना है कि इसका दाखिला खारिज नंबर क्या है। इसके बाद बच्चा हैंडीकैप तो नहीं है, इसके बारे में डिटेल देनी है। तो बच्चा हैंडीकैप होगा तो यस, नहीं है तो नो पर क्लिक करेंगे। इसके बाद उसका जेंडर मेल है या फीमेल, तो यहाँ पर मेल या फीमेल में सिलेक्ट करेंगे। अब इसके बाद फादर का नेम, उनके पिताजी का नाम क्या है, जो भी पिताजी का नाम होगा उसको सही सही यहाँ पर प्रविष्ट करेंगे। और मदर का नेम क्या है उसको भी यहाँ पर सही सही प्रविष्ट करेंगे। इसके बाद में बच्चे के पेरेंट्स का मोबाइल नंबर, जो भी उनके पेरेंट्स का मोबाइल नंबर होगा उसको यहाँ पर प्रविष्ट करेंगे। इसके बाद में आपका स्कूल हिंदी मीडियम है या इंग्लिश मीडियम, इसकी जानकारी हम यहाँ से देखेंगे कि हमारा हिंदी मीडियम है, इंग्लिश मीडियम है, उर्दू है या मराठी है। तो अगर अंग्रेजी मीडियम है तो इंग्लिश पे क्लिक करेंगे। अब इसके बाद आता है बच्चों का सब्जेक्ट। सबसे पहले फर्स्ट लैंग्वेज, अगर आप हिंदी मीडियम से हैं तो उसकी हिंदी प्रथम भाषा होगी और अगर इंग्लिश मीडियम से हैं तो उसकी अंग्रेजी प्रथम भाषा होगी, जिसमें हमारा सेकंड लैंग्वेज ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गया है। इसके बाद थर्ड एडिशनल लैंग्वेज का मतलब है अगर उसने कोई और भाषा ली हुई है, अगर भाषा नहीं ली तो भाषा का चयन नहीं करेंगे। और अगर आपके स्कूल में संस्कृत या अदर सब्जेक्ट भी पढ़ाए जा रहे हैं तो उसके लिए हम यहाँ से उसका चुनाव करेंगे। सब्जेक्ट पहला ऑटोमेटिक गणित आ गया, सब्जेक्ट दूसरा पर्यावरण आ गया। इसके बाद हम बच्चे को वेरीफाई कर देंगे। जैसे ही वेरीफाई करेंगे वहाँ पर हमारे बच्चे का सारा नाम शो करने लगेगा। अब इसके जैसे हम यहाँ पर कम से कम 100 प्रविष्टियाँ देख सकते हैं। इसका मतलब ये होता है कि हमारे यहाँ जितने बच्चे दर्ज हैं उसके अनुसार हम यहाँ पर प्रविष्टियाँ कम या ज़्यादा करके देख सकते हैं। अब मान लीजिए कि अगर आपके इन जैसे हमारे स्कूल में 20 बच्चे हैं, आपके स्कूल में 20 से ज़्यादा हैं और उन बच्चों का नाम यहाँ पर नहीं आ रहा है, तो अगर बच्चों का नाम नहीं आ रहा है तो इसके लिए आप फिफ्थ और एट पर फिर से क्लिक करेंगे। Student data shrink with Shiksha portal यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपका जो यूडाइस आपने प्लस में अपने बच्चों को प्रविष्ट किया था उसके अनुसार इसमें बच्चे जैसे इसमें बच्चे आ जाएँगे यू डाइस पर क्लास, जैसे अगर हम यहाँ पर फिफ्थ करते हैं, यू डाइस आपका कोड डालेंगे, क्लास यहाँ पर फिफ्थ और यहाँ पे सिंक स्कूल डिटेल कर देंगे। तो जो भी बच्चे जो नहीं दिख रहे थे, अगर वो यू डाइस पे आपके हैं तो वो आपके यहाँ पर शो होने लगेंगे और इसको ओके कर देंगे। तो ऐसे सारी जानकारी आप यहाँ पे प्रविष्ट कर सकते हैं। चलिए अब एट का देखते हैं। तो एट के लिए भी सबसे पहले स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से क्लास का चयन करेंगे। क्लास के चयन करने के बाद यहाँ पर शो बटन करेंगे। देखिए जितने बच्चे आपकी क्लास एट में होंगे उनकी जानकारी यहाँ पर वही आएगी जैसा फिफ्थ में आ रही थी। तो यहाँ पर आप सभी चीज़ देख सकते हैं। अगर कोई बच्चा है आपके स्कूल में तो आप उसको रखेंगे अथवा उसको रिमूव बटन पे क्लिक करके यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ से देखते हैं तो नित्या जैन, इनके माता-पिता का नाम नहीं दिया, तो एक्शन पे आके क्लिक करेंगे। जैसे ही एक्शन पे आके क्लिक करेंगे यहाँ पर हमारे पास उसकी डिटेल खुल जाएगी, जिसमें यू डाइस कोड, समग्र आईडी, स्कूल का नाम, स्टूडेंट का नाम, उसकी Date of birth, स्टूडेंट का नाम की स्पेलिंग चेक करके हम उसको चेंज कर सकते हैं, उसकी Date of birth को चेंज कर सकते हैं और प्रवेश पंजीयन जो कि उसके स्कॉलर नंबर होगा उसको यहाँ पे प्रविष्ट करेंगे। इसके बाद हैंडीकैप है या नहीं है उसको यहाँ से हम यस या नो करेंगे। उसका जेंडर मेल है या फीमेल ये चेक करेंगे। फादर का नेम, मदर का नेम अगर नहीं दिया तो इसको फिल करेंगे। प्रेजेंट स्कूल, मोबाइल नंबर डालेंगे इसमें पेरेंट्स का। अब मीडियम का चुनाव करेंगे तो हिंदी या इंग्लिश मीडियम। इसके बाद लैंग्वेज, जैसे इंग्लिश मीडियम है तो फर्स्ट लैंग्वेज हमारी इंग्लिश होगी, तो सेकंड लैंग्वेज देखिए ऑटोमेटिक आपका हिंदी आ गया। थर्ड एडिशनल लैंग्वेज, जैसे कि आपके स्कूल में संस्कृत, उर्दू, मराठी, गुजराती, पंजाबी, उड़िया, इनमें से क्या पढ़ाई जाती है, तो अगर संस्कृत है तो संस्कृत पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो भी छह सब्जेक्ट है वो यहाँ पर आ जाएँगे। यहाँ से इसको वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर जैसे ही वेरीफाई करेंगे बच्चे का नाम यहाँ पर आ जाएगा। अगर जैसे इसमें भी नहीं आता है तो आप यहाँ पर फिफ्थ एट्थ में डाटा सिंक्रोनाइज शिक्षा पोर्टल करेंगे। जो यू डाइस में आपके एट क्लास के बच्चे हैं, यहाँ पर यू डाइस, यहाँ पर डालेंगे क्लास और यहाँ से सिंक डाटा कर देंगे, तो जो भी बच्चे होंगे वो पुनः आपके इसमें स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन में दिखने लगेंगे। ऐसे करके आप अपने बच्चों का सभी सही नाम, मदर का नाम, फादर का नाम, Date of birth, क्लास और उनका जेंडर, ये आप यहाँ से सेव कर लीजिएगा, जिससे कि आगे जाके आपके बच्चे की मार्कशीट में उनका कोई भी त्रुटि ना हो। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं फिर ऐसे ही नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।